Hello everyone, welcome to my YouTube channel Siksha Diksha. तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। आज की जो हमारी वीडियो है उसको स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो कि है आइकॉनिक प्लान के बारे में कि Unacademy का आइकॉनिक प्लान लॉन्च हो चुका है। अगर आप N T A U G C NET की तैयारी कर रहे हैं तो आप अभी ज्वाइन कीजिए, आपको 25% का डिस्काउंट मिलेगा अर्ली बर्ड ऑफर की वजह से। और देखिए बहुत सारे batches हैं अपकमिंग NTA-UGC NET के जो कि अभी चल रहे हैं, तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए। आपको क्या करना है, आपको हर चीज़ के लिए सिर्फ मेरा एक रेफरल कोड यूज़ करना है जो कि है SIKSHA10, ठीक है। और प्राइस हाइकिंग से अगर बचना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन कीजिए, बिकॉज प्राइस जो है बहुत ही जल्दी हाइक होने वाला है, तो इसलिए प्राइस हाइकिंग से बचने के लिए जल्दी से ज्वाइन कीजिए और मेरा रेफरल कोड यूज़ कीजिए SIKSHA10। डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक अवेलेबल है, वहाँ से जा करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ।
Hello everyone, welcome to my YouTube channel Siksha Diksha. तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। आज की जो हमारी वीडियो होगी इसमें मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ करेंट अफेयर्स बताने जा रही हूँ जो कि आपके जनवरी मंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर्स हैं आपके सभी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो चलिए जल्दी से देखते हैं अपने आज के करेंट अफेयर्स। सारे के सारे जो है आपके एमसीक्यू बेस्ड होंगे। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, भारतीय सेना दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? भारतीय सेना दिवस जो है वो निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? आपके पास ऑप्शंस हैं 15 जनवरी, 10 मार्च, 20 अगस्त और 12 मई, ठीक है। तो आपके पास ये देखिए चार ऑप्शंस थे, 15 जनवरी, 10 मार्च, 20 अगस्त और बारह, 12 मई। तो इसमें से राइट क्या हो जाएगा भाई, 15 जनवरी जो है वो मनाया जाता है भारतीय सेना दिवस के रूप में, ठीक है। 15 जनवरी को हम किस रूप में मनाते हैं? भारतीय सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। और अभी हम लोग इसके बारे में डिटेल में देखते हैं। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि जो युवा दिवस है, युवा दिवस, ठीक है, भारतीय युवा दिवस जो है वो किस दिन मनाया जाता है? आपके जनवरी में ही मनाया जाता है, स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस को बोलते हैं। तो जल्दी से मुझे कमेंट में आंसर बताइएगा कि किस दिन मनाया जाता है। देखिए आंसर क्या लिखा हुआ है, फील्ड मार्शल के एम करियप्पा, ठीक है, फील्ड मार्शल जो थे के एम करियप्पा, उनके सम्मान में हर वर्ष 15 जनवरी को सेना दिवस मनाया जाता है। आपसे कभी पूछ सकता है कि किसके सम्मान में, तो के एम करियप्पा के सम्मान में मनाया जाता है। ये फील्ड मार्शल थे। करियप्पा भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ थे, जिन्होंने 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में सर फ्रांसिस बुचर से प्रभार लिया था। ये मौका भारतीय सेना के लिए एक बहुत ही अहम मौका था, इसलिए भारत में प्रत्येक साल इस दिन को सेना दिवस के रूप में मनाया जाने का फैसला किया गया था और तब से यही परंपरा जो है लगातार चल रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार 2020 में, देखिए जो भी इंडेक्स होते हैं आपके इंपॉर्टेंट होते हैं, इस बार ये जो टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स है इसने बहुत सारी सिटीज़ का ट्रैफिक के अकॉर्डिंग जो है रैंकिंग निकाली है।
तो पूछ रहा है कि टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार 2020 में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर निम्न में से कौन सा रहा? अब आपके ऑप्शंस में देखिए दिल्ली, बीजिंग, मास्को या फिर काठमांडू। तो आप जानते हैं कौन कौन कहाँ के हैं, जैसे दिल्ली आपका इंडिया का हो गया, बीजिंग आपका चाइना का हो गया, मास्को आपका रूस का हो गया और काठमांडू कहाँ का है भाई? नेपाल का शहर है। ठीक, तो आपसे पूछा है कि इनमें से सबसे ज़्यादा जो ट्रैफिक वाला, जहाँ पे ट्रैफिक सबसे ज़्यादा रहा वो शहर कौन सा था? तो चलिए देख लीजिए जल्दी से। टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के मुताबिक 2020 में मॉस्को दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर रहा। कौन सा भाई? मॉस्को रहा, ठीक है। इसके बाद दूसरे स्थान पर भारत की आर्थिक राजधानी मुंबई रही, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, भारत की आर्थिक राजधानी बोली जाती है ना। तो आर्थिक राजधानी मुंबई जो है वो दूसरे स्थान पे भीड़ भाड़ यानी कि ट्रैफिक के मामले में रही। सत्तावन देशों में 416 शहरों का ये जो अध्ययन किया गया था, ठीक है। इसके अलावा शीर्ष 10 में दो अन्य भी भारतीय शहर जैसे कि बेंगलुरु और नई दिल्ली 2020 में क्रमशः छठे और आठवें स्थान पर रहे हैं। इतना ही नहीं, इस लिस्ट में पुणे जो है वो सोलहवें स्थान पर है, ठीक है। चलिए तो देखिए अभी हमारा अगर जो पूछा जाए कि सबसे पहला कौन सा है, तो भाई सबसे पहला तो मॉस्को है सबसे ज़्यादा ट्रैफिक में। अगर पूछा जाए इंडिया का टॉप किसने किया ट्रैफिक के मामले में, तो वो आपका मुंबई है टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। और उसके बाद देखिए और भी इंडिया की सिटीज़ जो हैं वो आई, जैसे कि बेंगलुरु और न्यू दिल्ली, जो कि छठे और आठवें पे, बेंगलुरु छठे पे और न्यू दिल्ली जो है वो आपकी आठवें पे रही, ठीक। और उसके बाद पुणे क्या है, सोलहवें पे था। चलिए आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत सरकार ने किस देश में मनीष चौहान को नया राजदूत नियुक्त किया है? ठीक है, नए एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं। पूछा किस देश में किया है, चाइना में किया है, पुर्तगाल में किया है, जापान में किया है या फिर रूस में किया है? तो भाई कहाँ किया है, पुर्तगाल में नियुक्त किए गए हैं नए राजदूत के रूप में। कौन? मनीष चौहान, ठीक है। पुर्तगाल में नए राज नए राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं मनीष चौहान। चलिए देख लीजिए, देखिए लिखा हुआ है भारत सरकार ने पुर्तगाल में मनीष चौहान को नया राजदूत नियुक्त किया है। विदेश मंत्रालय के अनुसार भारतीय विदेश सेवा यानी कि आईएफएस, ठीक है, के उन्नीस सौ चौरानवे बैच के अधिकारी मनीष चौहान इससे पहले मंत्रालय में संयुक्त के पद पर कार्यरत थे। चलिए भाई आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारत की गणतंत्र दिवस परेड 2021 में किस देश की सैन्य टुकड़ी भाग लेगी? भारत की जो गणतंत्र दिवस की परेड अब की बार होगी 26 जनवरी को, उसमें कौन सी देश की सैन्य टुकड़ी भाग लेगी? तो देखिए आपके पास ऑप्शंस हैं फ्रांस, रूस, ब्रिटेन, बांग्लादेश। कौन से देश की भाई? तो बांग्लादेश की सैन्य टुकड़ी होगी जो कि परेड में भाग लेगी, ठीक है। वैसे आपको पहले भी पता होगा कि इस बार ब्रिटेन के जो है ब्रिटेन को इनवाइट किया जाना था एज चीफ गेस्ट, ठीक है, लेकिन हुआ क्या कि ड्यू टू कोरोना जो है ऐसा नहीं हो पाया। तो अब की बार लेकिन ये जो है आपका ये ज़रूर शायद होगा कि बांग्लादेश की जो सैन्य टुकड़ी है वो परेड में पार्टिसिपेट करेगी, ठीक है। चलिए अब देखिए लिखा हुआ है आने वाली 26 जनवरी 2021 को भारत के गणतंत्र दिवस परेड में 122 सदस्यीय बांग्लादेश सशस्त्र बल भाग लेगा, ठीक है, 122 सदस्यीय बांग्लादेश सशस्त्र बल, ठीक है। भारत के इतिहास में केवल तीसरी बार है कि किसी भी विदेशी सैन्य दल को राजपथ पर राष्ट्रीय परेड में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया, यह थर्ड टाइम है, ठीक है। और राष्ट्रीय परेड में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया। यह वर्ष 2021 में बांग्लादेश मुक्ति युद्ध हुआ क्या था कि आपको पता है ना, बांग्लादेश का जब मुक्ति युद्ध चला था पाकिस्तान के साथ तो इंडिया ने फुल सपोर्ट किया था। और अब क्या है कि बांग्लादेश के वो 50 वर्ष पूरे होने वाले हैं मुक्ति युद्ध वाले, मतलब कि फ्रीडम के बांग्लादेश के 50 जो ईयर है वो कंप्लीट होने वाले हैं। और इसीलिए जो है अब क्या होगा कि बांग्लादेश जो है राजपथ पर जो बांग्लादेश के 122 सदस्यीय सशस्त्र बल है वो क्या करेगी, परेड में पार्टिसिपेट करेगी, ठीक है। भारत ने वर्ष 1971 में तत्कालीन पूर्वी पाकिस्तान अर्थात मौजूदा बांग्लादेश के साथ मिलकर पाकिस्तान के प्रति बांग्लादेश के मुक्ति युद्ध में हिस्सा लिया था, जिसमें अंततः भारत और बांग्लादेश की विजय हुई थी और पाकिस्तान क्या हो गया था भाई, पराजित हो गया था और पाकिस्तान को क्या करना पड़ा था, बांग्लादेश को छोड़ना, बांग्लादेश को मुक्त करना पड़ा था और बांग्लादेश आपका एक नए देश के रूप में उभरा था। चलिए आते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, किस राज्य ने मौजूदा शैक्षणिक सत्र में मैट्रिक के छात्रों के लिए परीक्षा शुल्क माफ कर दिया है, ठीक है। कौन सी स्टेट है जिसने जो मैट्रिक के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो परीक्षा शुल्क लगता है, मतलब जब वो एग्ज़ाम देते हैं, भाई बोर्ड का एग्ज़ाम होता है, तो जो एग्ज़ाम देते हैं उसकी फ़ीस जो है एकदम क्या कर दी है, माफ़ कर दी है। कौन सा स्टेट है? तो देखिए लिखा हुआ है मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश। तो आपका ये पूर्वी एक स्टेट है जो कि है उड़ीसा, ठीक है। उड़ीसा ने क्या किया है, मैट्रिक के छात्रों के लिए परीक्षा शुल्क माफ़ कर दिया है, जो कि इस ईयर के हैं, मौजूदा शैक्षणिक ईयर के। ये नहीं कि मतलब लगभग हर ईयर के अब माफ़ होते रहेंगे, ये तो आगे डिपेंड करता है, लेकिन अभी फ़िलहाल इस ईयर के जो मैट्रिक के स्टूडेंट हैं उनका माफ़ किया गया है। भारत के राज्य उड़ीसा ने मौजूदा शैक्षणिक सत्र के लिए मैट्रिक के छात्रों के लिए परीक्षा शुल्क क्या कर दिया है, माफ़ कर दिया है। उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री कौन है भाई, नवीन पटनायक है। इन्होंने छात्रों को इस साल ये लाभ देने का आदेश दिया है, ठीक है। उड़ीसा सरकार के इस निर्णय से राज्य के छः लाख से अधिक छात्रों को लाभ मिलेगा। भाई छः लाख से अधिक छात्र हैं जो कि इस बार मैट्रिक की परीक्षा देंगे, तो उनको क्या होगा भाई, फ़ायदा होगा। और देखिए लिखा हुआ है उड़ीसा राज्य में मैट्रिक के छात्रों के लिए चार सौ बीस रुपये प्रति छात्र परीक्षा है और यही माफ़ कर दी जाएगी। तो इससे सरकार पर कितने रुपए का अतिरिक्त भार पड़ेगा, सत्ताईस करोड़ रुपए का अतिरिक्त भार आएगा। ये क्यों किया गया भाई, ये इसलिए किया गया कि इस बार ड्यू टू कोरोना लोगों का काम धंधा काफ़ी जो है बहुत ज़्यादा उसमें क्षति हुई और बहुत ज़्यादा लोगों को नुकसान हुआ, जिसकी वजह से पैसे वैसे की दिक्कत सभी ने झेली। तो इस वजह से जो है परीक्षा देने में लोगों को, स्टूडेंट्स को दिक्कत ना आए, इसलिए ये जो चार सौ बीस रुपये का प्रति छात्र परीक्षा शुल्क है ये माफ़ किया जाएगा, जिससे छः लाख से अधिक स्टूडेंट्स को फ़ायदा होगा। ठीक, आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इबोला वैक्सीन का वैश्विक भंडार किस राष्ट्र में बनाया जा रहा है? जैसे कि आप जानते हैं कि इबोला भी जो है आपकी एक पेंडेमिक तो नहीं बोल सकते उसको, लेकिन आ, कहा भी जा सकता है पेंडेमिक। वैसे ये आपकी कई राज्यों में नहीं फैली है, ठीक है, इसलिए पेंडेमिक का दर्जा नहीं दे सकते, लेकिन आ, मतलब कई देशों में, लेकिन स्पेशली जो आपके अफ्रीकन कंट्रीज़ थी वहाँ इबोला काफ़ी ज़्यादा फैला था। तो देखिए इबोला वैक्सीन का वैश्विक भंडार बनाया जा रहा है किस देश में, क्योंकि अभी भी इबोला फैल रहा है और आगे भी फैलने के चांसेस हैं, इसलिए पहले से ही रेडी होना जो है बहुत ज़रूरी है। तो अब क्या है कि इनमें से चारों में से कोई एक कंट्री है जिसमें वैश्विक भंडार बनाया जा रहा है वैक्सीन का, कौन सा है भाई? देखिए ग्रीनलैंड, जर्मनी, स्विट्जरलैंड या इटली। तो राइट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड। ठीक है, स्विट्जरलैंड में इबोला वैक्सीन का वैश्विक भंडार बनेगा। ठीक है, चलिए देख लेते हैं थोड़ा सा इसके बारे में। देखिए लिखा हुआ है स्विट्जरलैंड में इबोला टीकों का वैश्विक भंडार बनाया जा रहा है। ये टीके आपातकालीन प्रक्रिया के लिए दुनिया के विभिन्न देशों को भेजने के लिए तैयार हैं। ठीक है, स्टॉक पाइल को चार प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य और मानवीय संगठनों डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, ये सब बिल्कुल फेमस वाले संगठन है, ठीक है, W H O, UNICEF, Doctors Without Borders और International Federation of Red Cross और रेड क्रिसेंट सोसाइटीज, ठीक है, रेड क्रिसेंट सोसाइटीज में द्वारा भविष्य में इबोला प्रकोप को रोकने के लिए I F R C में द्वारा भविष्य में इबोला के प्रकोप को रोकने के लिए बनाया जा रहा है। इसका मतलब ये सारे फाउंडेशन जो है इनकी हेल्प ली गई है और ताकि आगे चल के कई जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पे इबोला बहुत ज़्यादा फैला था, जैसे कि आपको पता होगा कुछ जो है कंट्रीज़ थी वहाँ बहुत ज़्यादा अफ्रीकन कुछ कंट्रीज़ थी वहाँ इबोला जो है बहुत ज़्यादा इबोला का प्रकोप रहा था और बहुत बच्चे, स्पेशली बच्चे जो थे मतलब न्यू बॉर्न बेबीज़, उनमें ही ये चीज़ सबसे ज़्यादा जो है उनको वो करती थी, तो उनकी बहुत ज़्यादा डेथ हुई थी। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए जो है ये सारी चीज़ें यूज़ की जा रही है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ न्यू बॉर्न बेबीज़ में ही इबोला पाया गया था, इबोला हर एज के लोगों में पाया गया था, लेकिन मोस्टली सबसे ज़्यादा अफेक्टेड जो थे वो कौन थे, न्यू बॉर्न बेबीज़ थे। ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गोवा में आयोजित होने वाले इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस देश को कंट्री इन फोकस के तौर पर चुना गया है? कौन सी, कौन सा देश है जो कि कंट्री इन फोकस के तौर पे रहेगा, जो गोवा में आयोजित होता है इक्यावनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव? देखिए ये एशिया का एक तरीके से कह सकते हैं बहुत ही सम्मानित फिल्म महोत्सव होता है, जो भारत का ये वाला फिल्म महोत्सव होता है। ठीक है, तो इसमें किसको कंट्री इन फोकस चुना गया है? पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल। तो पाकिस्तान का तो नाम भूल ही जाइए, जहाँ भी ऑप्शन हो मोस्टली नहीं होना है भारत के साथ। ठीक है, तो लेकिन बाकी जो आपकी पड़ोसी कंट्रीज हैं उनमें से ये किसके साथ होगा भाई? बांग्लादेश के साथ होगा। कंट्री इन फोकस में कौन है भाई? बांग्लादेश है, ठीक है। इस बार बांग्लादेश से थोड़ा जो रिश्ते हैं काफ़ी सुधर रहे हैं आजकल। चलिए देखिए क्या लिखा हुआ है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बावन में की गई थी। इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में इस बार कंट्री इन फोकस जो है वो बांग्लादेश को चुना गया है। कंट्री इन फोकस संबंधित देश की सिनेमाई उत्कृष्टता और योगदान को मान्यता देता है। इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव ने इस बार के कंट्री इन फोकस खंड बांग्लादेश को चुना है, ठीक है। तो आपका डबल टाइम लिख गया है। इस महोत्सव का इक्यावनवां संस्करण जो है 16 से 24 जनवरी तक 2021 तक गोवा में आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे डबल टाइम जो है प्रिंट हो गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दुर्लभ धातु वेनेडियम किस भारतीय राज्य में पाया गया है? दुर्लभ धातु बहुत ही एक रेयर मेटल होता है जिसको हम बोलते हैं वेनेडियम, ठीक है। वीडी से डिनोट करते हैं इसको। पूछ रहे हैं किस भारतीय राज्य में पाया गया है। ऑप्शन है असम, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश। तो देखिए कहाँ पे पाया गया है? अरुणाचल प्रदेश में पाया गया है। कहाँ पे पाया गया है? अरुणाचल प्रदेश में पाया गया है। चलिए देख लीजिए। देखिए लिखा हुआ है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई ने अरुणाचल प्रदेश के पापुम पारे जिले में, याद रखिएगा कौन सा जिला है, पापुम पारे जिले में पैलेयो प्रोटेरोजोइक कार्बनलेस फाइटाइड चट्टानों में वेनेडियम का संभावित भंडार पाया है, ठीक है। ये जो चट्टाने हैं पैलेयो प्रोटोजोइक कार्बनलेस चट्टाने, तो इसमें बोल रहे हैं कि इसमें वेनेडियम का संभावित भंडार, मतलब कुछ ऐसी संभावना है कि भंडार भी पा-, पाया तो गया है लेकिन बहुत बड़ा भंडार भी पाया जा सकता है, ऐसी कुछ संभावना है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश वेनेडियम के लिए भारत का प्रमुख उत्पादक या निर्माता बन सकता है, मतलब कि इतना भंडार होने की उम्मीद है कि वेनेडियम के लिए जो अस-, अ, अरुणाचल प्रदेश है वो एक प्रमुख उत्पादक और निर्माता बन सकता है, इतना मतलब पाने की उम्मीद है। यह एक ऐसी उच्च मूल्य की धातु है जिसका उपयोग स्टील और टाइटेनियम को मजबूत करने में, स्टील और टाइटेनियम जो होता है, ठीक है, उसको क्या करना करने में और मजबूत करने में उसका यूज़ किया जाता है। और वेनेडियम के वैसे सबसे बड़े भंडार कहाँ पे भाई? चीन में पाए जाते हैं। इसके बाद दक्षिण अफ्रीका का नंबर आता है, फिर रूस का नंबर आता है। भारतीय खान ब्यूरो के अनुसार भारत में वेनेडियम धातु का कुल अनुमानित भंडार जो है चौबीस दशमलव छः तीन मिलियन टन है, ठीक। अब अगर यहाँ पे संभावित भंडार जो है वो पाया जाता है तो ये काफ़ी अच्छी बात होगी भारत के लिए, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन जिसमें कि हम लोगों ने थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ कवर की। देखिए बीच बीच में जिनको मैं अंडरलाइन करती हूँ वो चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट होती हैं। जैसे बाई चांस आपसे कभी पूछा जा सकता है कि अभी फ़िलहाल के अकॉर्डिंग अगर पूछा जाए कि वेनेडियम का सबसे बड़ा जो भंडार है वो कहाँ पाया जाता है, ठीक है, या वैनेडियम वैनेडियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है, तो आप क्या कहेंगे, चीन है, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बनते हैं जिनको अंडरलाइन करती हूँ मैं, वो थोड़ा सा आपका कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं। तो आज की हमारी ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, ये थी आज के करंट अफेयर्स पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे सारे। बताइएगा वीडियो कैसी लगी है, अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए siksha diksha के साथ।